इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अगर आपको यहाँ पे अपने फोन पर Pinterest के application पर login करते time यहाँ पे आपको problem आता है तो इस problem को आप लोग यहाँ पे कैainen ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो यहाँ पे जब भी आप लोग लॉग इन कर रहे हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको कभी-कभी आप लोगों को कुछ और प्रॉब्लम आता है तो कभी-कभी आप लोगों को यहाँ पे कुछ और प्रॉब्लम आता है तो basically यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से problem आ रहा है यहाँ पे लिकर रहता है sorry this does not looks like a valid email तो यहाँ पे दोस्तो इसका मतलब क्या होता है यहाँ पे जब आप login करते हैं तो जो अपना email id डालते हैं वो अगर आप लोग यहाँ पे गलत फिल करते हैं तब आपको यह problem आता है तो आप लोगों को अगर email id सहीं से पता नहीं है तो आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तो यहाँ पे आप लोगों को continue with google का option आ रहा है तो आप लोगों को यहाँ पर इस वाले option पर click करना है यहाँ पर आप लोग जैसे ही click करेंगे तो आपको अपना email id देखने को मिलेगा तो उसके बाद यहाँ पर आपके phone पर जो भी email id से आप लोग यहाँ पर इसमें login करना चाहते हैं तो उस email id पर आपको यहाँ पर click करना है तो जैसे ही आप लोग उस email id पर click करेंगे तो दोस्तो आपके phone में login हो जाएगा तो इस application में आप लोग इस तरीके से यहाँ पर login या तो फिर sign up कर पाएंगे तो गाईज अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तो हमारी चैनल को subscribe भी कर लीजिए तो चलिए गाईज मिलते हैं next वीडियो में